सालों पहले लीग हुई थी करीना शाहिद की लिप लॉक वाली तस्वीर वाइरल किसिंग फोटो से बरबाद हो गया था शाहिद का करियर तो अब 19 साल पुराने किस्से पर चुप़ी तोड़ते दिखें हैं आक्थर जी हां बॉलिवुड के अधूरी प्रेम कहानियों में बेबो करीना कपूर और कबीर सिंग शाहिद कपूर का नाम ना लिया जाए तो ऐसा भला कैसे ही हो सकता है भै आखिर एक वक्त पर जहां ये दोनों साथ फेरे लेने के सपने देखा करते थे तो आज आलम ये है कि ये एक दूसरे को देखना तक भी पसंद नहीं करते है यो तो करीना और शाहिद के ब्रेक अप को एक लंबा अरसा बीच चुका है और आप दोनों ही अपनी अपनी फैमिली लाइफ में खूब खुश है लकिन इसी बीच इस एक्स लवबड कपल के एक किस्से ने फिर से जमानी के अटेंशन को ग्रैब कर लिया है दरसल ये किस्सा कुछ और नहीं बलकि सालों पहले इस जोडी के लिप लॉक की वाइरल तस्वीर का है जी हाँ जिस वक्त शाहिद और करीना एक दूसरे को डेट कर रहे थे उसी दौरान उनकी एक किस्सिंग फोटो लीग हो गई थी जिसने उस वक्त खबरों के बाजार को खुब गर्म कर दिया था वहीं अभी इस किस्से के पूरे 19 साल भी जाने के बाद शाहिद ने अपनी चुपीस मामले पर तोड़ी है इतना ही नहीं कभीर सिंग आक्टर ने तो ये तक कह दिया है कि इस किस्से की वज़ा से वो खुद को बरबाद समझने लगे थे पहले तो आपको ये बता दे कि ये तस्वीर साल 2004 में वाइरल हुई थी उस दोरान शाहिद और करीना एक नाइट क्लब में मौजूद थे जहां उन्होंने एक रोमांटिक मोमेंट शेयर करते हुए एक दूजे को लिप लॉक किया था जिसके बाद अगली ही सुभा इस कपल की ये तस्वीर हर अकभार में चप गई और हर तरफ इसकी बाते भी होने लगी हाला कि तब ना तो शाहिद और ना ही करीना ने समुद्दे पर कोई भी बात की थी लेकिन अब सालों बाद एक इंटरव्यू में शाहिद ने अपनी एक्स गर्ल्फरिंड के साथ वाइरल हुई किसिंग फोटो को लेकर बात की है जिसमें उन्होंने कहा की मैं सिर्फ 24 साल का बच्चा था और मुझे लगा मेरी प्राइवेसी पर हमला किया गया और मैं इसकी सेफटी के लिए कुछ नहीं कर सकता था मैं सोच रहा था ये क्या हो गया और क्या हो रहा है जाहिर से बात है कि उस वक्त ये चीज़े बहुत चुत्ती हैं आपको समझी नहीं आता कि जिस लड़की को आप डेट कर रहे हैं उसके साथ कैसे रहे करीना शाहिद की किसिंग फोटो के वाइरल होने के पीछे एक और किस्सा भी जुड़ा हुआ है आपको बता दे कि महस 500 रुपे में ये तस्वीर बिक गई थी जी हाँ दो लड़कों ने सिर्फ 500 रुपे के लिए क्लब में शाहिद और करीना की किस्त वाली तस्वीर को लीग कर दिया था बात अगर शाहिद और करीना की करें तो दोनों एक दौर में काफी अच्छे रिष्टे में थे कई साल तक इस जोडी ने डेटिंग भी की और कई फिल्मों में साथ में काम भी किया चर्चा थी कि एक अपल जल्द ही शादी के बंधन में भी बंध जाएगा हानकी इन खबरों के बीच ही शाहिद करीना के प्रेक अप की बाद जबाने के आगे आ गई साल 2007 में इस जोडी की राहें अलग हो गई थी जिससे इनके फान्स भी हैरान रहे गए थे जिसके बाद दोनों ही अपनी अपनी लाइफ में आगे बढ़ गए साल 2012 में करीना ने नवाब सेफली खान से शादी कर ली थी जिसके बाद वो दो बेटों तैमूर और जे की मापनी तो दूसरी और करीना से अलग होने के बाद शाहिद ने खुद से 14 साल छोटी मीरा राजपूट से अरेंज मैरिज कर ली थी चाहिद भी अब दो बच्चों बेटी मीशा और बेटे जैन के पापा बन चुके हैं